Major Shaitaan Singh. भीषण सर्दी पड़ रही थी। पाँच हज़ार मीटर की ऊंचाई पर स्थित रेजांगला पहाड़ी भी उस सर्दी से मानो कांप रही थी। इस भयानक सर्दी में भी Major Shaitaan Singh अपनी कंपनी के साथ देश की सीमा की रक्षा के लिए डटे हुए थे। 18 नवंबर उन्नीस सौ बासठ को चीन की सेना ने भारी संख्या में इस चौकी पर हमला कर दिया। चीनी सैनिकों के पास बड़ी बड़ी तोपें थी। वे गोले बरसाते हुए आगे बढ़ने लगे। Major Shaitaan Singh ने अपनी कंपनी के जवानों के साथ बहादुरी से मुकाबला किया। उन्होंने मोर्चा कमज़ोर नहीं होने दिया। शत्रु सेना को भारी नुकसान हुआ। सैकड़ों चीनी सैनिक हताहत हुए। मेजर शैतान Shaitaan Singh का शरीर छलनी हो गया था। बाहें बुरी तरह घायल हो चुकी थी। बहुत खून बह रहा था, किंतु वह मोर्चे से हटने को तैयार न थे। उनके साथियों ने कई बार कोशिश की कि उन्हें अस्पताल भेज दें, लेकिन वह अडिग रहे। उन्होंने शत्रु से लड़ते हुए वीर गति प्राप्त की। Major Shaitaan Singh से प्रेरणा पाकर उनकी कंपनी का एक एक जवान अंतिम सांस तक लड़ता रहा। कुमाऊं रेजिमेंट के वीर Major Shaitaan Singh का इस अटूट साहस के लिए मरणोपरांत परमवीर चक्र प्रदान किया गया। जय हिंद।